So, how's up guys, मैं नमें जीते अंदर और आप देख रहे हैं हमारी यूटूब चैनल टेक्निकल क्रेजी So guys, आज की इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने प्ले स्टोर को डार्क मोड में बदल सकते हैं और हाँ guys, इसके लिए आपको कोई भी आप्लिकेशन को अपने फोन में रखने की जरूरत नहीं है So guys, वीडियो को इन तक जरूर देखेगा और guys, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत बुलेगा So, जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो मेरा प्ले स्टोर है वो एकदम सिंपल है तो अब मैं आपको इसके अंदर डार्क मोड एनेबल करके बता देता हूँ So guys, इसके लिए आपको एक एप्लिकेशन की जरूरत पढ़ेंगी जिसका नाम है डार्क मोड ये एक छोटी से अप्लिकेशन है जिसे के आपको इंस्टॉल करना है तो guys, अब आप बोलोंगे कि इसने तो कहा था कि इसके लिए कोई भी अप्लिकेशन को अपने फोर में रखने की ज़रूरत नहीं है तो हाँ guys, मैंने एकदम सही कहा था ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेंगा वो है car mode तो आपको simply से enable कर लेना है और फिर आपको नीचे तीन option मिलेंगे एक है day mode, night mode और auto तो फिलाल यह day mode के उपर है तो आपको simply night mode के उपर क्लिक कर लेना है और बस आपको स्रीफ इतना ही काम करना है और आपको back आ जाना है और अब मैं अपने प्लेस्टोर को open कर लेता हूँ जैसा कि आप देख सकते गाईस, प्लेस्टोर कितना cool लग रहा है बस इसी तरीके से आप अपने प्लेस्टोर को dark mode में enable कर सकते और अब मैं आपको इस application को uninstall करके भी बता देता हूँ तो मैं simply back आ जाता हूँ और यहाँ पर से प्लेस्टोर को close कर लेता हूँ और फिर आता हूँ apps के अंदर और यहाँ पर से dark mode इस application को uninstall कर लेता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं डार्क mode इस application अनिस्टॉल हो चुकी है तो आप मैं simply play store में चले जाता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं हमने उस application को uninstall कर लिया है फिर भी जो हमारा प्लेस्टोर है वो dark mode में ही है अब आप पूछोंगे कि इस dark mode को हटा है कैसे बहुत ही simple है आपको simply उस application को फिर से install करना है और वहाँ पर से day mode इसके उपर क्लिक कर लेना है फिर आपको जो प्लेस्टोर है वो पहले जैसा हो जाएंगा तो गाइस उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आईए अगर आपको मारी वीडियो पसंद आती है तो लाकें शेयर करना मत भूलेगा और गाशेन को सब्सक्राइब भी कर लेजेगा ताकि मैं आपके लिए ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो से लाता रहूं